वर्दमान महावीर खुला विश्विद्याले के एमिट पाठे क्रम में प्रवेश लेने वाले सभी विध्यारतियों का मैं डॉक्टर कीर्थी सिंग शिक्षा विभाग के ओर से हार्दिक अभिननन करती हूँ आज हम एजुकेशनल मैनेजमेंट शक्षिक प्रभंधन के बारे में चर्चा करेंगे यह एक औप्शनल पेपर है एच्छिक पेपर है यह उनी विध्यारतियों के लिए है जो इसे एजन औप्शनल पेपर आप्ट करेंगे विश्विद्याले की ओर से इसे MED 12 का कोड दिया गया है यह कुल 8 क्रेडिट का पेपर है एक क्रेडिट 30 घंटे का होता है अथा यदि आप इसे 240 घंटे अध्यन करते हैं तो आप इसमें सफलता पूर्वक उत्तिन हो सकते हैं इसके मुल्यांकन में असाइनमेंट वर्ट टाम एंड इग्जामिनेशन दोनों शामिल होंगे MED एक टू इयर्स प्रोग्राम है आप इस पेपर को सेकेंड एर में पढ़ेंगे यदि आप 2014 में प्रवेश लेते हैं तो इसके जो असाइनमेंट होंगे आंत्रिक मुल्यांकन होंगे वो 30 अपरेल 2016 तक अपने अध्यन केंदर में जमा कराने होंगे इसकी परिक्षा जून 2016 में आयुजित की जाएगी विश्विद्याले द्वारा पठन पाथे सामगरी हिंदी में दी जाएगी परिक्षा आप हिंदी या अंग्रेजी किसी भी माध्यम में दे सकते हैं शक्षिक प्रबंधन को पढ़ने के पश्चात आप शिक्षा से संबंदित प्रबंधन व प्रशासन को परिभाशित कर सकेंगे प्रबंधन व प्रशासन चुकि साथ साथ चलता है इसी क्रम में आप इसकी व्याख्या भी कर सकेंगे प्रबंदन वा प्रशासन के उद्देश्य, अर्थ, सिध्धान्त, कारे, विशेश्टाओं, आवश्रक्ता वा महत्व को भी जान सकेंगे आप इसके मूलभूत तत्वों का चैन कर सकेंगे शिक्षन संस्थान में समाजिक प्रणाली के समन्वे हेतू प्रबंदन किस प्रकार किया जाता है उसकी जानकारी हासिल कर सकेंगे प्रबंदन हेतू भूमिका संगर्ष सिध्धान्त के माध्यम से व्यक्ति की भूमिका के साथ वातावरन के समन्वे को समझ सकेंगे विभिन निर्णे प्रक्रिया प्रतिमानों को समसकेंगे संगठनात्मक द्रिष्टिकोन पर आधारित विभिन शैक्षिक प्रशासन वा प्रबंदन के सिद्धानतों को समसकेंगे वहवारवादी उपागम की अवधारना विशेशताओं वा महत्व को जान सकेंगे प्रणाली उपागम की अवधारना विशेशताओं व महत्व को जान सकेंगे प्रबंद की ये भूमिका उपागम की अवधारना विशेशताओं व महत्व की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे संपून, गुणात्मक, प्रबंदन की ऐतिहासिक स्वरूप के साथ साथ उसके अर्थ, उद्देशे, सिधान्त, कारे, विशेश्ताओं वा अवश्चकता के महत्व को जान सकेंगे शैक्षिक योजना के अर्थ को समझ सकेंगे उसकी विशेष्टाओं आवशरकतावा महत्व को जान सकेंगे संगठन का क्या अर्थ होता है उसके क्या उद्देश्शे होते हैं किसी भी विद्याले में इसके बारे में जानकारी हासिल कर सकेंगे शेक्षिक प्रशासन वा प्रभंदन में नेत्रित्व का क्या अर्थ होता है उसके उद्देश्य क्या होते हैं उजह किन एक शिद्धान्तों पर आधारित होता है नेत्रित्व की क्या विशेषटाएं होती हैं आधी के बारे में जानकारी हासिल कर सकेंगे संगठन का अर्थ उद्देश्य सिध्धान्त विशेष्टा के महत्व को जान सकेंगे शैक्षिक परियवेशन का अर्थ उद्देश्य सिध्धान्त वा महत्व को जान सकेंगे शेक्षिक निर्णायन का संप्रत्य अर्थ उद्देश्य सिध्धान्त कार्य विशेष्टा प्रकार आवश्यक्ता वा महत्व को जान सकेंगे शेक्षिक प्रशासन वा प्रबंद में समयनवय का क्या अर्थ होता है उसका क्या संप्रत्ते हैं शैलियां प्रकार महत्व आधी के बारे में भी जानकारी हासिल कर सकेंगे स्वाठ का अर्थ जान सकेंगे स्वाठ की फुल फॉर्म है स्ट्रेंथ वीकनेस ऑपर्चुनिटीज थ्रेट्स इसकी क्या शैलियां होती है इसका क्या महत्व होता है आधी के बारे में जानकारी हासिल कर सकेंगे शैक्षिक प्रशासन वा प्रबंद में दावाव वा नियंतरन की क्या आवश्यक्ता है और उसका क्या अर्थ होता है यह भी जान सकेंगे समय प्रबंदन को जान सकेंगे शिक्षा में नवाचार को जान सकेंगे शेक्षिक प्रशासन वा प्रबंद में सम्वेधाने क्या प्रावधान हुए हैं उनके बारे में जानकारी हासल कर सकेंगे विद्याले प्रबंद के उद्देश्यों के बारे में जानकारी हासल कर सकेंगे इसके अतिरिक्त शेक्षिक प्रशासन वा प्रबंद में निरिक्षन वा मॉनिटरिंग की क्या आवश्यक्ता है उसके बारे में जानकारी हासल कर सकेंगे इसके अतिरिक्त मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ जो उसका मूल्यांकन होगा उसमें assignment और term and exam दोनों होगे यह कुल 100 अंकों का होगा दिसमें 20 अंक assignment को दिये गए हैं और 80 अंक term and examination को दिये गए हैं जो प्रश्णों का प्रारूप रहेगा वो आप screen पर देख सकते हैं 20 अंक का जो assignment होगा उसमें से 4 में से 4 प्रश्ण हल करने होगे जो एक शब्द या एक वाक्य के होगे जिने चार अंक दिये गए हैं चार में से किनी दो प्रश्णों को हल करना होगा जो आठ अंक के होगे लगू उत्तरात्मक होंगे और 200 शब्दों में परिसीमित करना होगा दो में से किसी एक प्रशन को हल करना होगा जो आठ अंक का होगा ये निबंदात्मक होगा और आठ सो शब्दों में परिसीमित करना होगा इसके अतिरित सुत्रांत परिक्षा जो की असी अंक की होगी उसमें आठ में से आठ प्रशन हल करने होगे अती लगू उत्तरात्मक होगे एक वाक्य या एक शब्द के होगे यह 16 अंक के होगे आठ में से चार प्रशन करने होगे जो 32 अंक के होगे लगू उत्तरात्मक होगे और दो सो शब्दों में परिसीमित करना होगा दो में से दो प्रश्ण करने होंगे जिसमें आंतरिक चैन के सुविधा रहेगी यह बत्ते संक के होंगे निबंदात्माक प्रश्ण होंगे और आट सो शब्दों में परिसीमित करना होगा जैसा कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, परिक्षा आप हिंदी या अंग्रेजी किसी भी माद्यम में दे सकते हैं, पर चुकी पाठे सामगरी हिंदी में हैं, तो वह लोग जो अंग्रेजी माद्यम के हैं, उनके लिए कुछ सजेस्टेड रीडिंग्स स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, कुछ इसमें पुस्तकी हिंदी की भी हैं, जिनकी साहता से आप टर्म एंड इग्जामिनेशन में और असाइनमेंट में हेल्प ले सकते हैं, जैसी अगरवाल, सुपरवाइजरी प्राक्टिसेज एन एडुकेशन अड्मिस्रेशन, मैजलो, इंप्रूविं शेक्षिक प्रशासन, S.N. Mukherjee, Administration of Education, Planning and Finance, R.P. Bhatnagar and Vidya Agrawal, Educational Administration, Asok Siddhana and Anjali Sharma, Educational Management and School Organization, Dev Datta Sharma, शेक्षिक प्रबंधन के मूल तत्व, S.P. Sukhaiya, विद्याले प्रशासन, एवं संगथन, R.A. Sharma, शेक्षा प्रबंधन इस पाठेक्रम से संबंधित, यदि आपको किसी भी प्रकार की समस्य आती है, तो आप मुझे संपर्ग कर सकते हैं, इसके अतिरिक्त, Dr. R.R. Singh, जो की इस कारेक्रम के समनवयक भी हैं और संयोजक भी हैं, से भी संपर्ग कर सकते हैं, जिनका मेल आईडी आप स्क्रीन पर द 10. Thank you so much.